जैसा कि देख सकते हैं कि अभी ये बंदा इस बंदे को ऑनलाइन देख पा रहा है। अभी अपना व्हाट्सअप ओपन किया है तो ये बंदा ऑनलाइन देख पा रहा है, लेकिन जैसे ही ये बंदा अपने व्हाट्सअप को क्लोज करेगा तो इस बंदे को ऑनलाइन दिखना बंद हो जाएगा और यहाँ तक कि ये बंदा इस बंदे का लास्ट सीन भी नहीं देख सकता है। देख सकते हैं अभी बग के अनुसार दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे ये बंदा अभी ऑनलाइन नहीं दिख पा रहा है। ये देखिए मैंने फिर से ओपन करके क्लोज किया तो ऑनलाइन से ऑफलाइन तो हो गया, लेकिन लास्ट सीन नहीं दिख रहा है। आप में से बहुत सारे लोगों का यही शिकायत है कि अब आप किसी का भी व्हाट्सएप पे लास्ट सीन नहीं देख पा रहे हैं, तो वो चीज़ आप कैसे देख सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए होंगे तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में आपको एक घंटी का ऑप्शन दिखेगा, उसे भी ऑन कर लीजिएगा। अभी मैं आपके सामने एक बार फिर लाइव टेस्ट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने उस फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन किया, इस फ़ोन को ऑनलाइन दिखने लगा। देख सकते हैं कि वो फ़ोन वाला जैसे ही व्हाट्सएप पे ऑनलाइन आया इसको ऑनलाइन दिखने लगा। अब जैसे ही वो बंदा ऑफलाइन जाएगा इसको लास्ट सीन नहीं दिखेगा, ऑनलाइन भी नहीं दिखेगा। वैसे तो ये ऑनलाइन से ऑफलाइन हो गया है, देख सकते हैं, लेकिन बग चलते रहता है, पता नहीं क्या दिक्कत है। तो ये देखिए फिर से ओपन करके क्लोज किया तो अब यहाँ पे लास्ट सीन जो है वो छुप गया। अब देख सकते हैं लास्ट सीन नहीं दिख रहा है। ये तब दिखता है, मतलब एक बार वापस से क्लोज करना ही पड़ता है। ये देखो मैं ऑनलाइन आ गया, मतलब बग चलते रहता है। तो ये देखिए ऑनलाइन दिख रहा है, जैसे ही मैं यहाँ पे क्लोज करूँगा तो ये ऑफलाइन नहीं हो रहा है। एक बार फिर मुझे ऑफलाइन करना पड़ेगा। ये मैं ऑनलाइन गया और ये मैंने क्लोज किया तो ये अभी ऑफलाइन हाँ हो गया। तो देख सकते हैं कि इसको लास्ट सीन भी नहीं दिख रहा है, लेकिन आप लास्ट सीन देख सकते हो। लेकिन क्या करना होगा, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा और इस ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ।
तो उस ऐप को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐड फैमिली मेंबर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको यस के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे ऐड फैमिली मेंबर इसके ऊपर फिर से क्लिक करना है। यहाँ पे जिस बंदे का आप लास्ट सीन या कब ऑनलाइन आया कब ऑफलाइन गया ये जानना चाहते हैं, उसका नाम डाल दो। मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ। नाम डालने के बाद यहाँ पे कंट्री कोड सेलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे हमारा 91 है। अब यहाँ पे इस फ़ोन का नंबर आप ऐड कर दो।
अब यहाँ पे सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। यहाँ पे आपका नंबर सेव हो चुका है। अब आपको ये पाँच मिनट के लिए वेट करने को बोल रहा है, ओके पे क्लिक कर दीजिए। इस ऐप को अब क्लोज कर दीजिए, इसका अब कोई काम नहीं है। अब अगर मैं इस फ़ोन के अंदर व्हाट्सएप पे ऑनलाइन आऊँगा या फिर ऑफलाइन जाऊँगा तो मुझे पता चल जाएगा कि ये बंदा कब ऑनलाइन आया और कब ऑफलाइन गया। ये देखिए, मैं आपके सामने अपने व्हाट्सएप को ओपन किया, यहाँ पे देखिएगा तुरंत एक मैसेज आ जाएगा कि ये बंदा ऑनलाइन आ चुका है, देख सकते हैं। अगर ये बंदा ऑफलाइन जाएगा तो मुझे एक मैसेज आ जाएगा कि ये बंदा ऑफलाइन जा चुका है। अब यहाँ पे एक और ख़ास बात ये है कि आप यहाँ पे लास्ट सीन भी देख सकते हो। अगर आप इसका लास्ट सीन नहीं देख पा रहे हो, जैसे कि मैंने व्हाट्सअप ओपन किया, यहाँ पे मैं इसके चैट के अंदर चला गया, अभी ये बंदा ऑनलाइन है तो यहाँ पे दिख रहा है कि ऑनलाइन है। अब ये व्हाट्सअप को क्लोज कर दिया तो यहाँ पे इसका लास्ट सीन दिख ही नहीं रहा है कि ये लास्ट सीन इसका कब का है। तो आप ये चीज़ चेक कर सकते हो ये वाली एप्लीकेशन से, जो अभी मैं आपको बताऊंगा कि कहां से डाउनलोड करना है। तो इसको ओपन करना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा लास्ट सीन कि ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट पे इस फोन का व्हाट्सएप का लास्ट सीन है। तो ऐसे ही आप पता कर सकते हैं और ऊपर से बोनस में आपको नोटिफिकेशन तो मिल ही रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे कब ऑनलाइन आया कब ऑफलाइन गया। अगर आपको ये वाली ऐप डाउनलोड करनी होगी तो नीचे मैंने आपको इस वीडियो के लिंक दे रखा हूँ, वहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा।